नमस्कार दोस्तों, eduशाला चैनल पे आप लोगों का बहुत स्वागत है। देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास था, उसमें जो कविता का साहित्य है वो हमने कंप्लीट कर दिया था। उसके बाद आपका कहानी, उपन्यास, नाटक, जो गद्य वाला पोर्शन है वो बचता है, लेकिन वो बहुत ही आसान है। उसको अगर आप नोट से एक बार सीधे रीडिंग भी ले लेंगे तो भी जो है वो आपका प्रिपेयर हो जाएगा। हाँ, आपको कहानी, उपन्यास और नाटक के कुछ तत्व पता होने चाहिए, जो कि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है। तो कहानी की विकास यात्रा करके एक वीडियो डाला है चैनल पे, उसमें बेसिक जो एक होता है ना कि फंडामेंटली आपको कोई बात समझानी है, वो एक्चुअली क्लियर कर दी गई है। तो वो जो छह तत्व हैं उन्हीं को थोड़ा सा मॉडिफाई करके उपन्यास में यूज़ होता है, वही थोड़ा सा मॉडिफाई करके नाटक में यूज़ होता है। तो उस वीडियो को एक बार आप सुन लेंगे तो आप कहानी, उपन्यास, नाटक को फिर पढ़ पाएंगे। अगर मतलब नहीं भी सुनेंगे तो भी आप कर पाएंगे, क्योंकि वो आसान वाला पोर्शन है, वो हो जाएगा। देखिए, अब क्या हो गया, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे हैं कि मैम प्रीलिम्स की पढ़ाई हम लोगों ने शुरू कर दी है तो optional का इतना आप ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन व्याख्या वाले पोर्शन को लेके थोड़ा मतलब कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। तो मैंने सोचा क्यों ना हम व्याख्या वाला जो पार्ट है इसको पहले कंप्लीट कर लें। फरवरी में व्याख्या वाला पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। अगर हम लोगों के पास टाइम बचता है, इफ़ टाइम परमिट्स, और अगर आप लोग प्रीलिम्स में ज़्यादा इंडल्ज नहीं होते हैं, तो हम कोशिश करेंगे जो भाषा खंड है वो भी कुछ पोर्शन कंप्लीट कर लें फरवरी के अंतर्गत ही, ठीक है। उसके बाद जो Paper 2 का Part 2 है वो आसान है, वो आप सब लोग पढ़ सकते हैं। उसमें आपको यही पढ़ना है जो ek duniya samanantar है, उपन्यास है, ठीक है, वो हो जाएगा। तो मेन जो एक होता है ना डर अंदर से, वो एक दो ही पोर्शन को लेके होता है, एक व्याख्या वाले को लेके और दूसरा भाषा खंड को लेके। तो हम कोशिश करेंगे पहले व्याख्या कंप्लीट कर देते हैं, अगर उसके बाद टाइम ने हमें अनुमति दी तो हम भाषा खंड वाला भी पोर्शन कर लेंगे, ठीक है। तो आज से हम शुरुआत कर रहे हैं अपनी व्याख्या वाली वीडियो lecture series की। इसमें हम पहले कबीर से शुरुआत करेंगे और कबीर के जो 100 दोहे हैं उनको हम डेली बेसिस पे 10-10 करके कंप्लीट करेंगे। कई बार 20 भी कर लेंगे एक ही दिन में, ताकि थोड़ा जल्दी कवर हो, लेकिन हाँ 10 तो करेंगे ही और 100 दोहों को हम जल्दी से कंप्लीट कर लेंगे। अ, शुरू का एक या दोहा जो है टाइम लेता है, उसके बाद सिर्फ आपको दोहे का मीनिंग समझना रहता है, जो संदर्भ है, जो आपका एक तरीके से विशेष है, है ना, ये सेम रहता है, बस व्याख्या क्या है दोहे की इसको थोड़ा समझना रहेगा, ठीक है। तो चलिए, और क्योंकि ये मेरी व्याख्या को लेके पहली वीडियो है तो आप लोग प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा कि कैसी ये वीडियो बनी है। अगर कोई फीडबैक है आपकी क्या इम्प्रूव करना चाहिए तो वो ज़रूर बताइएगा कि मैं क्या इम्प्रूव करूँ।
और अगर आपको लगता है कि नहीं वीडियो अच्छा बना है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो अच्छा लगा है, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए उसको लेके मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट रहूँ कि आप लोगों को पसंद आया था या नहीं। ठीक है, चलिए तो देखिए जो कबीर ग्रंथावली है, है ना, उसमें जो है कबीर की साखियाँ दी गई हैं। ठीक है, इसमें से भी तीन पार्ट आता है, जिसमें से पहला पार्ट है गुरुदेव को अंग, है ना, इसके अंदर लगभग आपके तैंतीस के लगभग जो दोहे हैं, तीस तैंतीस वो आते हैं और जो आपके सिलेबस में दिए गए हैं। उसके बाद जो अन्य दो पार्ट है उससे भी सेम नंबर के जो दोहे हैं या साखियाँ आप कहें वो आपके सिलेबस में दी गई हैं। तो आज से हम गुरु को अंग, है ना, इसका जो है स्टार्ट करते हैं। चलिए बिना टाइम गंवाए पहला देखते हैं। तो पहला है कि सतगुरु सवान को सगा, सोधी सही न दाती, हरिजी सवान को हितु, हरिजन सही न जाती। देखिए हम ना इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे कि अगर एग्ज़ाम में आपको एकदम से याद ही नहीं आ रहा है कि ये क्या है, कहाँ से है, क्या मीनिंग है, तो भी आप उसको कम से कम कर पाएँ। तो उसका सबसे अच्छा तरीका होता है कि जो भी सामने व्याख्या करने के लिए दिया है उसके एक एक वर्ड को पकड़िए और देखिए कि आप उसका मीनिंग एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं या नहीं। आप पूरी लाइन पर मत जाइए, आप सिर्फ एक शब्द को उठाइए। ठीक है, तो देखिए ये है सतगुरु। ठीक है, तो आसान है। सवान, सवान यानी कि सवान, समान, ठीक है, समान यानी कि एक जैसा, को है ना यानी कि कोई भी, सगा मतलब अपना, हम बोलते हैं ना सगा। फिर सोधी, सोधी मतलब शुद्धि, ठीक है, सही, सही मीन्स समान, ठीक है, ना दाती, दाती मतलब दान, दान दक्षिणा देना। फिर हरिजी, हरिजी मतलब ईश्वर, ठीक है, सवान फिर से समान, हितु, हितु मतलब अपना हित करने वाला, हितैषी, हरिजन, फिर सही मीन्स समान, ना जाति। ठीक है, तो देखिए हमने लगभग एक एक वर्ड का मीनिंग पकड़ा और हमें पता चल गया अच्छा इसका थोड़ा सा ये तो मीनिंग निकल के आता है। अब इनको जोड़ देते हैं। ठीक है, तो देखिए सतगुरु सवान को सगा, सतगुरु के समान कोई भी अपना सगा नहीं है। सोधी सही न दाती, है ना, उन्होंने जो शुद्धि है ना, जो एक ज्ञान दिया है उसके समान कोई भी दाती, कोई भी दक्षिणा नहीं है। ठीक है, हरि जी समान को हितु, हरि जी यानी कि हरि ईश्वर, समान के समान, को हितु, हितु मतलब हितैषी, हरि के समान कोई भी हितैषी नहीं है। हरिजन सही ना जाति, ईश्वर के जो बंदे हैं उनके समान और कोई दूसरी जाति नहीं है। ये इसका मीनिंग निकल के आया। अब फिर से देखते हैं, सतगुरु समान को सगा, सतगुरु के समान कोई भी सगा नहीं है। सोधी सही न दाती, शुद्धि यानी कि वैसा ज्ञान, उसके समान कोई भी दक्षिणा नहीं है। हरिजो सवान को हितु, हरि के समान कोई भी अपना हितैषी नहीं होता। हरिजन सही न जाति, हरि यानी कि ईश्वर के जो बंदे हैं उनके जैसी जाति और कोई दूसरी है ही नहीं। अब इसकी व्याख्या करते हैं जो आपको एग्जाम में लिखनी रहेगी। क्या लिखेंगे? गुरु के समान कोई भी अपना सगा संबंधी नहीं है, एकमात्र गुरु ही हमारे अपने हैं। संस्कार का बोध कराने वाले, ज्ञान का बोध कराने वाले जो सदगुरु हैं, जो साधु हैं, उनके जैसा कोई भी दूसरा दानी नहीं है। फिर सेकंड लाइन, ईश्वर के समान कोई भी हितैषी नहीं है। ठीक है, यानी कि जो हरि मार्ग पे चलता है वही क्या है, सर्वश्रेष्ठ कुल का है। उस यानी कि जन्म से जाति की श्रेष्ठता का कोई मतलब नहीं है। जिसने हरि का रास्ता पकड़ लिया, जो हरि का हो गया वो ऊंचे कुल का हो गया। ठीक है, ये इसकी व्याख्या निकल के आएगी। अब आपने एग्जाम में कैसे करना है, सबसे पहले तो आप लिखेंगे संदर्भ और प्रसंग। ठीक है, तो जैसे जो कबीर की ये जो साखियाँ हैं इनमें आप एक साथ लिख सकते हैं। तो क्या लिखेंगे कि जो प्रस्तुत दोहा है वो हिंदी की जो भक्तिकालीन संत काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि कौन, कबीर, उनकी रचनाओं का संग्रह कौन सा, kabir granthavali के भी कौन से वाले हिस्से से, गुरुदेव को अंग से लिया गया है। ठीक है, फिर प्रसंग क्या हो जाएगा एक तरीके से कि संत काव्य में गुरु के प्रति अनन्य कृतज्ञता जो है ज्ञापित की गई है। गुरु को बहुत बड़ा माना गया है ना, तो ये जो दोहा है ये भी इसी भावबोध से युक्त है जिसमें गुरु के प्रति अपनी जो श्रद्धा है, है ना, गुरु के प्रति जो अपना विश्वास है वो प्रकट किया गया है। ठीक है, ये हो गया संदर्भ प्रसंग, व्याख्या मैंने आपको बता दी। अब बारी आती है विशेष की। तो पहले वाले दोहे का विशेष आप थोड़ा डिटेल में देख लीजिएगा, क्योंकि फिर वही विशेष सारे दोहों में समान रहेगा, क्योंकि कबीर की ही आप दोहों की बात कर रहे हैं ना, तो लगभग गुरु को अंग है, तो यानी कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये जितनी भी दोहे आएंगे इस गुरु को अंग के अंतर्गत, इसमें कहीं ना कहीं गुरु की महिमा की, गुरु के ऊपर अपने अनन्य विश्वास की, गुरु के प्रति अपनी श्रद्धा की, गुरु के महत्व की बात की गई होगी। तो अगर ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप समझ गए ना कि गुरुदेव को अंग है ना, इसमें गुरु के ही महत्व को लेके कहीं ना कहीं बात की गई है, तो फिर आप थोड़ा सा मीनिंग समझना आपके लिए आसान रहेगा, विशेष लिखना थोड़ा आसान रहेगा। ठीक है, अब आ जाते हैं विशेष पे। तो पहला तो आप बता सकते हैं कि भाई जो ये प्रस्तुत लाइनें हैं, है ना, इनमें जो संत काव्य धारा है उसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि गुरु के प्रति अनन्य भक्ति भाव दिखाना, अनन्य कृतज्ञता भाव दिखाना कि हम आपके आभारी हैं, है ना, वो संत काव्य की महत्वपूर्ण विशेषता है और इन पंक्तियों में उसकी बहुत ही सुंदर अभिव्यक्ति हुई है, ये आप बता सकते हैं। दूसरा आप क्या बता सकते हैं कि भक्ति काल में गुरु को सिर्फ गुरु नहीं कहा गया है, क्या कहा गया है, सतगुरु कहा गया है।
गुरु तो सिर्फ होता है जो आपको शास्त्रों की, है ना, साधारण किताबों की शिक्षा दे दे, लेकिन जो सदगुरु होता है वो जीवन के रहस्यों का एकदम निस्वार्थ ज्ञान देता है। ठीक है, हमारे अंदर के अहंकार को नष्ट करके हमारा हमसे ही पहचान कराता है। तो ऐसे गुरु के प्रति एक अनुभातिक संबंध जो है, है ना, सॉरी अनुभूति का जो संबंध है उस आ, हाँ, उसके प्रति जो कबीर हैं वो अपनी कृतज्ञता का भाव प्रकट करते हैं और बार बार उनकी महत्ता का क्या है, बखान करते हैं। तीसरा आप क्या बता सकते हैं कि देखिए जो कबीर हैं उन पे एक तो जो वैष्णवी भक्ति परंपरा है, ठीक है, वो, और दूसरा जो नाथ परंपरा है, इसका प्रभाव देखने को मिलता है। और दोनों ही परंपराओं में, भक्ति में भी और नाथ में भी गुरु का महत्व बहुत माना गया है, क्योंकि नाथ लोगों के यहाँ तो गुरु ही आपको एकमात्र उस सारी सिद्धियों की जो प्रक्रिया है उस सब की नॉलेज करा सकते हैं, जिनके द्वारा आपको अपने अंदर की सच्चाई पता चलती है। वैष्णवी भक्ति परंपरा में भी ये कहा गया है कि गुरु ही भक्ति के मार्ग पे आपको लेके आता है। मार्ग आपको खुद तय करना होगा, लेकिन उस मार्ग पे चलाने के लिए गुरु का महत्व है। तो वही बात आपको इस इन पंक्तियों में भी देखने को मिलती है। ठीक है, फिर तीसरा आप बता सकते हैं कि जो संत काव्य धारा के जो गुरु हैं वो सूफी काव्य धारा के गुरु से कैसे अलग हैं। जो संत काव्य धारा के गुरु हैं वो सिर्फ रास्ता दिखाते हैं कि ब्रह्म को, सच्चाई को, ज्ञान को प्राप्त करने का ये मार्ग है। लेकिन सूफी काव्य धारा में जो गुरु हैं वो ना केवल रास्ता दिखाते हैं बल्कि पूरी साधना यात्रा में साधक के साथ भी चलते हैं, वो साथ देते हैं ताकि रास्ते से अगर कहीं आप डिग जाओ तो गुरु आपको संभाल ले। फिर आप क्या है, आज के टाइम से इसकी जो रिलेवेंस है वो बता सकते हैं कि भाई आज के दौर में भी ये पंक्तियाँ प्रासंगिक हैं, क्योंकि आज के टाइम पे गुरु की, टीचर की हैसियत क्या है, थोड़ी कम होती जा रही है, क्योंकि शिक्षा क्या है, व्यापार की वस्तु बन गई है, है ना। तो ये पंक्तियाँ हमें याद दिलाती हैं कि हर दौर में, चाहे पुराना हो चाहे आज का हो, एक सच्चे मार्गदर्शक की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा विशेष। और इस तरीके से आप व्याख्या करेंगे तो बहुत आसानी से स्टार्टिंग के तीन चार दोहों में आपको टाइम लगेगा, उसके बाद तो हो जाएगा आपके बाएं हाथ का खेल, है ना। देखिए चलिए ये हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, बलिहारी गुरु आपने ध्यो हाड़ी के बार, जिनी मानिश ते देवता करत न लागी बार। बलिहारी गुरु आपने, आपने मतलब अपना, बलिहारी मतलब निछावर हो जाना, धोआड़ी दिहाड़ी पारिश्रमिक, है ना, कोई चीज़ ऐसे मिलती है ना, कोई काम करने के बदले कुछ मिलता है, के बार, कितनी बार। फिर जिनी मानिश मतलब मनुष्य, ते जैसा, देवता देवता, ठीक है। करत न लागी बार, कितनी बार जो है आपने किया है, यानी कि बारी बारी। तो ये मतलब हो गया आपने मतलब अपना दो हाड़ी मतलब दिहाड़ी है ना, के बार कितनी बार, जिनी मानिष्ट देवता, जिस मनुष्य को देवता जैसा बना दिया, ठीक है, करत ना लागी बार, ठीक है। अब इस ये आपने एक एक शब्द का मीनिंग समझ लिया। अब इसका एग्जैक्ट मीनिंग देखते हैं कि बलिहारी गुरु जो आप हो, आपके ऊपर मैं एक तरीके से आ, मैं कितनी बार न्योछावर होता हूँ, ठीक है, कि आपने मुझे जो एक मनुष्य था, मैं जो दुर्बलताओं से युक्त मनुष्य था, उसको देवता के समान यानी कि दिव्य गुणों से युक्त कर दिया है। और करत ना लागी बार, आपको इसमें ज़रा भी कितना भी टाइम नहीं लगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगी इसकी व्याख्या कि मैं अपने ऐसे गुरु के प्रति समर्पित होता हूँ जिन्होंने ज्ञान प्रदान करके मुझे देवता समान बनाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगाया, है ना। इसका मतलब हुआ कि मैं अपने गुरु पे बार बार अनेक बार निछावर हूँ, जिन्होंने अल्प समय में ही मेरी जो मानवीय दुर्बलताएं थी उनको दूर करके मुझे देवता जैसा दिव्य गुणों से युक्त कर दिया। देखिए मानव जीवन क्या होता है, बहुत ही लघु होता है, छोटा होता है। इस छोटे से जीवन में सच्चा ज्ञान प्राप्त करने का रास्ता अगर आप अकेले खोजेंगे तो हो सकता है बहुत लंबा रास्ता है और जीवन छोटा है। तो एक गुरु के माध्यम से कम समय में सच्चा ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। इसीलिए गुरु की महिमा कैसी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये हो गया, ये हो गई व्याख्या। अब देखिए फिर से संदर्भ प्रसंग वही कि प्रस्तुत दोहा हिंदी की भक्तिकालीन संत काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि कबीर की रचनाओं का संग्रह kabir granthavali के गुरु को अंग से लिया गया है। संत काव्य में गुरु के प्रति अनन्य कृतज्ञता ज्ञापित की गई है और ये दोहा भी इसी भावबोध से युक्त है, ठीक है। विशेष की बात करेंगे तो फिर से वही कि गुरु के प्रति कृतज्ञता का भाव है। फिर सदगुरु जो आधुनिक शिक्षक हैं उससे अलग है क्योंकि निस्वार्थ जो है सच्चे ज्ञान की प्राप्ति कराते हैं। फिर उसके बाद बता सकते हैं कि आधुनिक काल में भी है ना, टीचर की जो एक रिलेवेंस थी वो किस तरीके से मार्केट में बदलती जा रही है, है ना। तो ये आप फिर से बता सकते हैं। साथ में कोई एक अलंकार जैसे आप बता सकते हैं कि यहाँ इस वाले दोहे में क्या है, यमक अलंकार का जो है प्रयोग हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सतगुरु की महिमा अनंत, अनंत किया उपकार, लोचन अनंत उघाड़िया, अनंत दिखावण हार। सतगुरु की महिमा अनंत, आसान है कि गुरु की महिमा तो अनंत है। अनंत किया उपकार, मुझ पे बहुत ही ज़्यादा क्या कर दिया है, उपकार कर दिया है। लोचन अनंत उघाड़िया, मेरी जो आंखें हैं वो उस अनंत के प्रति उघाड़ दी हैं, खोल दी हैं, है ना। अनंत दिखावन हार, और वो जो एक असीम ब्रह्म है जिसका कोई अंत नहीं है, जो आदिकाल से परे है, उसका परिचय मुझे करा दिया है। आसान है, है ना। तो क्या लिख देंगे कि सदगुरु की महिमा अपार है, उसकी कोई सीमा नहीं है, उसने अपनी इसी महिमा के कारण मुझ पे बहुत सारे उपकार किए हैं, अस-, असंख्य उपकार किए हैं। और सदगुरु ने हमारी आंखें खोल के हमें उस असीम ब्रह्म का जो स्थान और काल से परे है, जिसका कोई आदि है ना अंत है, उसका दर्शन करा दिया है। अर्थात जो माया से बंधा हुआ जीव था उसको ज्ञान वाली दृष्टि दे के जो ब्रह्म की अनुभूति थी वो संभव करा दी है। ठीक है, फिर संदर्भ प्रसंग विषय समान हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, राम नाम के पट तरे देबे को कछु नाही, क्या ले गुरु संतोषिए होंस रही मन माही। ठीक है, पट तरे का मतलब होता है पट तरे, बराबरी में, तुलना में। तो राम नाम के तुलना में, बदले में, देबे को कछु नाही, देबे मतलब देने को, कछु मतलब कुछ भी, नाही मतलब नहीं, देने को कुछ भी नहीं है। क्या ले गुरु संतोषिए, क्या ऐसा गुरु ले कि फिर गुरु को संतोष हो जाए। ऐसा मैं क्या दूं अपने गुरु को कि उनको संतोष हो जाए। हौस राही मन माही, हौस मतलब एक उल्लास, एक उत्सुकता, एक कामना कि मन माही, माही मतलब मेरा, मेरे मन के अंदर ये कामना बार बार आ रही है। तो क्या हो जाएगा इसका मतलब कि भाई जो गुरु हैं उनके उपकार का मूल्य चुकाया नहीं जा सकता, क्योंकि जिस गुरु ने मुझे राम नाम दिया है उनको मैं गुरु दक्षिणा में क्या दूं, ऐसी तो कोई देने योग्य वस्तु नहीं है। ऐसी क्या चीज़ है जिसे पाकर गुरु को संतोष हो, ये कामना मेरे मन में रह गई है। ठीक है, यानी कि यहाँ पे ये हो गया कि गुरु ने जो ज्ञान की प्राप्ति करा दी है शिष्य को, उसके बदले दक्षिणा में देने लायक कुछ भी ना होना यहाँ पे शिष्य की विवशता है। ठीक है, फिर संदर्भ प्रसंग व्याख्या सेम हो गया आपका। नेक्स्ट देखते हैं, सतगुरु के सदके करूं दिल अपनी का साच, सतगुरु हमस्यू लड़िया पड़िया महकम मेरा बाँच। ठीक है, सतगुरु के सदके करूं, सदका करना, मैं सतगुरु का कैसे सदका करूं, दिल अपनी का साच, है ना। यहाँ पे इस जो ये साच वर्ड है ना, ये साच का बिगड़ा हुआ रूप है। ठीक है, साच, साच मतलब सच्चा, ठीक है, साक्षी भाव दिखा के रखना, ठीक है, महकम, अटल, दृढ़ निश्चय करने वाला, ठीक है। उसके बाद मेरा बाच। अब देखिए क्या मतलब हो गया, सतगुरु के सदके करो, और दिल अपनी का साच, मेरे दिल का ये सच्चा भाव है कि मैं खुद को सतगुरु पे सदके करके न्यौछावर कर दूं, ठीक है। सदगुरु हमस्यू लड़ी पड़िया, जो कलयुग है वो तो मुझे डिगाने के लिए गुरु लड़ लड़ पड़ा था, लेकिन महकम मेरा बाच, मेरी जो अपनी प्रभु प्राप्ति की आकांक्षा थी वो अटल रही, मैं नहीं डिगा, ठीक है। मैं विरोधी शक्तियों के बाद भी भक्ति मार्ग से विचलित नहीं हुआ। तो ये इसका मीनिंग हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सतगुरु लई कमान करी बाहण लागा तीर, एक जुआ बाह्या प्रीति सु भीतरी रहा शरीर। सतगुरु लई कमान, कमान समझते हैं ना, तीर कमान, ठीक है। कमान करी कर दिया, यानी कि सतगुरु ने मुझे कमान के समान कर दिया है। बाहण लागा तीर, और फिर मुझ पे ही तीर छोड़ा है। एक जो बाह्या प्रीति सु, है ना, यानी कि एक तीर प्रीति का ऐसा लगा भीतरी रहा शरीर की, वो फिर वो मेरे भीतर ही, भीतर शरीर के अंदर ही रह गया। कमान का मतलब समझ गए, लई मतलब लगाना, बाहन मतलब कि बाहन, ठीक है। लागा तीर, एक ऐसा तीर फिर मुझ पे ही बाहर से लगाया, एक जो एक ही बाह्य प्रीति सु, ठीक है, भीतरी रहा शरीर, भीतर ही शरीर के अंदर रहा। तो इसका क्या मतलब हो जाएगा कि जो हमारा सतगुरु है उन्होंने धनुष की कमान यानी कि प्रत्यंचा बनाकर मुझे ग्रहण कर लिया है और मुझ पे ही तीर चलाने लगे हैं। उन्होंने एक तीर प्रेम का ऐसा चलाया जो मेरे शरीर के भीतर ही रह गया। यानी कि कबीर का कहने का तात्पर्य है, मुझ में ही सुधार करके मुझे ही कमान बनाया ना, मुझ पे ही ज्ञान का ऐसा दीपक जलाया कि मेरे अंदर जो ब्रह्म प्रेम था उसके भाव को जागृत कर दिया, अब वो मेरे अंदर ही रह गया है, ठीक है। तो ये आपको इसका मीनिंग हो जाएगा। यहाँ पे आप ये बता सकते हैं कि शिष्य का कमान होना गुरु के प्रति विनम्रता की भी जो व्यंजना एक तरीके से करता है। देखिए, मुझे ही कमान बना दिया, यानी कि मैंने अपने आप को पूर्ण रूप से समर्पित कर दिया था ना अपने गुरु के प्रति, तभी तो उसने मुझे तराश के कुछ बनाया है। तो यहाँ पे ये भाव झलकता है कि जब तक पूर्ण समर्पण शिष्य का गुरु के प्रति नहीं होगा तो उसके अभाव में गुरु शिष्य का कल्याण नहीं कर सकता। और दूसरी बात है, गुरु के पास भी क्या होना चाहिए, तराशे हुए तीर होने चाहिए, ज्ञान के तीर होने चाहिए, आ, उसका यानी कि ज्ञान संपन्न होना ज़रूरी है, ठीक है। ये आप बता सकते हैं। फिर आप लिख सकते हैं कि भाई यहाँ पे जो रू, रूपकातिशयोक्ति अलंकार है, ठीक है, उसका कुशल प्रयोग हुआ है, क्योंकि सदगुरु की जो दीक्षा देने की विधि है और शिष्य के द्वारा जो ग्रहण करने की बात है उसको बड़े ही अच्छी भाषा में दिखाया गया है और खड़ी बोली भाषा के थोड़ा नज़दीक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सदगुरु साचा सूरीवा, साचा मतलब सच्चा, सूरीवा मतलब शूरवीर पराक्रमी। शब्द जो बहाया एक शब्द जो उपदेश देते हैं ना, वो बहा, जो जो बहाया एक, जो एक ही उपदेश दिया, लागत ही में मिली गया, मैं खुद में ही मिल गया, मैं जो मेरे अंदर का अहंकार था वो मिट गया। पड़िया कलेजा छेक, दिल में छेद हो जाना, है ना, यानी कि कोई बात सीधे जाके पॉइंट पे लग जाना। तो इसका क्या मतलब हुआ कि गुरु जो है मेरे वो सच्चे ही अर्थों में पराक्रमी है, शूरवीर है। क्यों? क्योंकि उन्होंने मात्र एक ही उपदेश से, ठीक है, मेरे भीतर के सारे अहंकार को मिटा दिया है। उनके उपदेश का ऐसा हृदय पर प्रभाव पड़ा है कि मेरे मन की तो सच्ची चेतना जागृत हो गई है। ठीक है, ये बता देंगे। यहाँ पे अनुप्रास अलंकार का बहुत अच्छा प्रयोग हुआ है, ये एक एडिशनल आप विशेष में लिख सकते हैं। ठीक, अब हम देखते हैं नेक्स्ट। सतगुरु मारिया बाण भरी, धरी करी सुधी मुठी, अंगी उघाड़े लगिया, गई दवासु फूटी। सतगुरु मारिया बाण भरी, सतगुरु ने एक अचूक निशाना, एक अचूक बाण का मारा है, है ना। धरी करी सुधी मुठी, बाण भरी यानी कि शब्द रूपी बाण, गुरु के उपदेश, अंग उघाड़े लग्या, मेरे जो उघड़े हुए अंग थे उन पे वो तीर लगा, और दई दवा गई गवासु फूटी, है ना। दवासु यहाँ पे दवाग्नि से मतलब है, सहृदयता से मतलब है कि मेरे अंदर से वो दवाग्नि, मेरे अंदर से वो सहृदयता फूट गई है, वो जहाँ पे बाण लगा है। तो क्या हो जाएगा कि सतगुरु ने शब्द बाण ऐसा साध के लगाया है, धरी सूधी मुठी ऐसा साध के लगाया है, ऐसा अचूक निशाना लगाया है कि जिसने मेरे खुले हुए अंगों पे प्रहार करके दवाग्नि के समान प्रहार किया है, है ना। कहने का मतलब ये है कि उपदेश दे के मेरा जो जिज्ञासु मन था उस पर बहुत ही मार्मिक प्रभाव डाला है और अब मेरा मन प्रभु मिलन के लिए बेचैन हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट। हंसे ना बोले उनमनी, हंसे ना बोले, ना हंसता है ना बोलता है, उनमनी, उनमनी मतलब अनमनी, मन नहीं करना किसी चीज़ का। चंचल मेलिया मारी, चंचल जो थोड़ा शरारती था, है ना, मेलिया उसको क्या कर लिया है, मजबूती से एक तरीके से पकड़ लिया है, ठीक है, आ, किया, पकड़ लिया, ठीक है। कहे कबीर भीतरी विधा, कब, कबीर कहता है भीतरी विधा, अंदर ही अंदर बिध गया है, है ना, अ, सतगुरु के हथियार, सतगुरु के हथियार से, ठीक है। क्या कहते हैं कि जो जीव है, जो मैं हूँ, वो ना हंसता है ना बोलता है, अनमना हो गया है, ठीक है, गुमसुम हो गया है। जो मन की अस्थिरता थी, जो चंचलपन था मन का, उसको जकड़ लिया गया है, यानी कि अस्थिर मन अब क्या हो गया, वशीभूत हो गया है। ठीक है, सदगुरु के जो शब्द बाण थे उनसे मेरा जो अस्त्र है, सॉरी शब्दगुरु के जो शब्द बाण वाले अस्त्र थे उनसे मेरा मन बिद गया है, यानी कि गुरु का जो प्रभाव है वो मेरे हृदय पे अमिट रूप से अंकित हो गया, मतलब मुझे सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। और अब हंसे ना बोले चंचल, ये सब यानी कि अब मेरा सांसारिक दुख माया से मन जो है हट गया है। ठीक है, फिर आज का हम लास्ट देखते हैं। गूंगा हुआ बावला बहरा हुआ कान, पाऊ थे पंगुल भया सतगुरु मारिया बाण। देखिए गूंगा हुआ बावला यानी कि जो मेरी बोलने का जो मेरा मन था ना वो अब ख़त्म हो गया है, मतलब मेरे शब्द जो हैं वो गूंगे हो गए हैं। बहरा हुआ कान, मेरे कानों से कुछ सुनाई नहीं देता, कान बहरे हो गए हैं। पाँव ते पंगुल भया, पंगुल बहना है ना, पंगु हो जाना, मेरे जो पाँव हैं ना वो अब चलने लायक रहे नहीं, उनमें गति अब नहीं रही है। सतगुरु मारिया बाण, सतगुरु ने ऐसा बाण मारा है, ऐसे अपने उपदेश दिए हैं कि अब मेरा जो है ना कुछ बोलने का मन करता है, ना सुनने का मन करता है, ना ही मेरा कहीं जाने का मन करता है। मैं इस संसार की मोह माया से क्या हो गया हूँ, परे हो गया हूँ। ठीक है, कैसे लिखेंगे? कबीर स्पष्ट करते हैं कि सदगुरु के उपदेश का ऐसा प्रभाव पड़ा है कि मेरा जो मन है वो प्रभु में रम गया है, ना बोलने की इच्छा रही है, ना कानों से कुछ सुनने की इच्छा रही है, यहाँ तक कि पैरों ने भी अपनी गति छोड़ दी है और कहीं भी आने जाने की कामना मेरी समाप्त हो गई है। क्यों? क्योंकि प्रभु प्रेम की प्राप्ति से मेरा जीवन सफल हो गया है और जब सच्चा सुख मुझे मिल गया है तो जो अन्य कामनाएं थी वो मेरी क्या हो गई है, स्वतः समाप्त हो गई हैं। ठीक है, तो ये हमारे थे दस कबीर के दोहे जिनकी आज हमने व्याख्या कैसे करनी चाहिए ये समझी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक कीजिएगा, अगर आप कुछ इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा, लेकिन अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वो भी बताइएगा ताकि फिर मैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ और हम जल्दी से अपने हंड्रेड जो दोहे हैं वो कंप्लीट करके नेक्स्ट हम surdas या बिहारी कवर करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। अपनी पढ़ाई आप लोग करते रहिए। Thank you, thank you very much.